इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी। Alprax Plus Tablet SR एक डॉक्टर के पर्चे की दवा है जिसे डिप्रेशन के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह एक मिश्रित दवा है जो तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य और अत्यधिक गतिविधि को कम करके मस्तिष्क को शांत करती है। यह मस्तिष्क में कुछ रासायनिक मैसेंजर के स्तर को बढ़ाता है और मूड को बेहतर बनाता है। Alprax Plus Tablet SR को भोजन के साथ या बिना भोजन के लिए लिया जाता है। हालाँकि, इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि यह शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद करता है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में लें क्योंकि इसमें आदत निर्माण क्षमता है। अगर आप इस दवा की कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए, उसे ले लें। चाहे आप बेहतर महसूस करें तो भी इलाज का पूरा कोर्स खत्म करें। यह महत्वपूर्ण है कि इस दवा को अचानक लेना बंद न करें क्योंकि इससे मिचली आना, पेट खराब होना, फ्लू जैसे लक्षण, नींद में गड़बड़ी और चिंता हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, डायरिया यानी कि दस्त, उलझन, याददाश्त बिगड़ना और सेक्स की इच्छा में कमी शामिल है। इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याएँ आ सकती हैं। इसलिए जब तक आपको पता न हो कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें एकाग्रता की ज़रूरत होती है। इससे अलग अलग व्यक्तियों के आधार पर वज़न बढ़ सकता है या कम हो सकता है। वज़न बढ़ने से रोकने के लिए एक पोषक संतुलित आहार खाएँ, उच्च कैलोरी वाले स्नैक लेने से परहेज करें और नियमित रूप से व्यायाम करें। दूसरी ओर, डायटिशियन से परामर्श कर वज़न को घटने से रोका जा सकता है जो आपके खाने की मात्रा बढ़ाने में आपकी मदद कर सकती है। अगर आपके मूड में कोई असामान्य बदलाव होता है तो डॉक्टर को सूचित करना आवश्यक है क्योंकि इसके कारण आत्महत्या के विचार आ सकते हैं। अगर आप लिवर की बीमारी से पीड़ित हैं तो दवा लेने के दौरान सावधानी बरतें। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती है, प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या स्तनपान करा रही हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएँ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।